देश का कोहिनूर, देश का अन्मोल रतन अपनी आखरी यात्रा पर है, अपसे कुछी देर में अंतिम संसकार रतन टाटा का होगा, तस्वीरे लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, भीड आप देखे किस कदर उम्री हुई है, और ये भीड ही इस बात का पैमाना है, कि रतन ट टाटा कहने को तो एक मशूर उद्योग पती थे, लेकिन उन्होंने उद्योग के साथ-साथ जो समाद सेवा की, उसी ने इस देश में उनके लिए एक अलग जगा बनाई, और वही अलग जगा है, आज खाली हो रहे है, कपूर्यक शती आज पूरा देश महसूस कर रहा है, के जी सुरेज जी जब बात होती है रतन टाटा की, तो बात छिर जाती है कि कैसे वो टाटा ग्रूप से जुड़े, कहने को मालिकाना हक के साथ जोड़ सकते थे, किसी बड़ी पोजीशन पर जोड़ सकते थे, लेकिन उन्होंने चुना एक कर्मचारी के तौर पर अपनी ही कंपनी में जाना, वहाँ पर चुना भटी का काम करना, यानि छोटे-छोटे काम को सीखना, तब जाकर इतनी बड़ी कंपनी को खड़ा करना और घर-घर तक पहुचना, दुनिया में धमक्चमाना बिल्कुल, वो देखिए, शाप फ्लोर से उन्होंने शुरू किया, जो मैं समझता हूँ कि आप कंपनी तब तक नहीं चला सकते हैं, उनका ये फिलोसफी था, कि जब तक मैं उस कंपनी के हर, हर गतिविती को समझू नहीं खुद, तब ही जाके मैं करमचारियों को समझ पा पाऊंगे, उनका समस्याओं को समझ पाऊंगा, उसका समाधन ढून पाऊंगा, ये एक प्रबंदक का गुण है, कि वो जमीन पर उतर कर वो चीजों को समझे, और जैसे बताया गया है, कि कभी उद्देश कभी मुनाफ़ा नहीं रहा है, मुनाफ़ा इसलिए ताकि वो समा आम आदमी के हरदे में, आज से नहीं, पिछले कई दशकों से, जब आप देश के रईसों की बात करते थे तो आम लोगों के जुबान पर आज भी टाटा बिरला है, लेकिन उसके बाद कितने रईस आए, लेकिन वो इसलिए था, क्योंकि चाहे वो इन दो परिवारों ने, चाहे स्वाधीनता संग्राम हो, या धरम का कार्य हो, इन्होंने मातर समाज को वापिस भी उतना ही दिया है, जितना उन्होंने एक व्यवसाई के अंतरगत कमाया, तो महत्मा गांदी जी कहा करते थे, कि जो भारत के जो उद्योग पती हैं, वो हमारे देश के संपती के नि नियासी हैं, तो वाक़ी वे नियासी के भूमिका में रहे, और कितना दे सकते हैं, आपको ताजूब होगा सुनकर, उन्होंने बड़े बड़े फंडिंग कॉर्नल यूनिवरस्टी को दिया, कैलिफॉर्निया यूनिवरस्टी को दिया, हारवड को दिया, लेकिन अगर लाब मिलेगा, अगर स्कॉलर्शिप्स वो इंस्ट्यूट करते थे जिदेशी अभिशुई द्याले हों, एक उद्योग पती कैसे नेशन फस्ट को रख सकता है, कैसे भारत की बात कर सकता है, अपने उद्योग का विस्तार करते करते, इसका परफेक्ट एक्जाम्पल रतन टाटा है, जब हम कहा रहे हैं, कि वो अपने आप में इंस्टिट्यूशन है, तो इसका मतलब यह है, कि अगर आपको अध्योग के गुण सीखने है, तो आप रतन टाटा को स्टडी करिए, तो ऐसा व्यक्तित्व है जिसे शब्दों में पिरोना थोड़ा मुश्किल हो जा तो उनकी बात मुझे आदाती है कि इस देश को मुझे एकनोमिक पावर नहीं बनाना मैं चाहता हूं कि भारत एक खुशहाल देश रहे यह सोच थी रतन टाटा जी की बिलकुल आप देखे कि वो जो ग्लोकल जो मोदी जी बात करते हैं उसका एक आधर शुदारन टाटा ग्र भारती किया बलकि अपने भारती हमें से भी खड़े किये हैं आज टाटा कंसलेटरसी ले लिजिए उनके बाकी नहीं ने उद्योग देखिये और जिस तरह से उनका एम्प्लॉइमेंट जनरेशन है जिस तरह से ध्यान रखने हैं आज से नहीं शुरू से जैसे मैं पहले भ गए नहीं जैसे हम सबी कह रहे हैं कभी उनको नंबर बने की इच्छा थी ही नहीं मैं अच्छा मेरा अच्छा मैं ऐसे काम करूं कि लोगों का भला हो यह जो एक बहुत बड़ा एक पॉजिटिव एप्रोच है कि अगर लोगों का भला होगा तो सब को सही चलेगा अगर के बारे में इतनी बाते कंप पर जाती है आपको बीच में रोक रही है और खास पैमान इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं मंतरी हैं यूपी सरकार में कराजने टिग्ये है बहुत स्वागत है असीम अरुण जी आपका इंडिया तीवी पर एक किस्सा में आपका पढ़ रही थी और वो किस्सा वाकई में प्रेड़ना दायक भी है अनुभव बता रहा है आपका और साथी बता रहा है कि रतन टाटा कितनी महान शक्सियत थे आप हमारे दर्शकों को बता पाएं कि आपकी वो मुलाकात कैसे हुई और उस मुलाकात के दौरान आपने क्या सी मेरा भी गम उतना ही जितना आपका है और मैं इस अफसर पर आज याद कर रहा था एक मैंने सोशल मीडिया पर शेयर भी किया मुझको आधनी रतन टाटा जी के साथ करीब ये गड़ गंटे रही पर अफसर मिला था मैं उस में स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रूप में स्टर क बोडिगाड था और स्पीजी एक एक एन्व लेक्शर कराती थी तो उस साल का विश्य था डिवल्पिंग ऑगनाजिशनल एक्सलेंस और उसके लिए स्पीकर के रूप में रितन टाटा जी को इन्वाइड किया लिया था और जैसी परंपरा होती है कदिकारी जाते हैं स्प प्रेसिजेंशल सुविट में एक समानी कमरे में रुपते थे कोई उनको गाड़ी लेके चला तो एक बहुत परानी 1960 की शाद मॉडल की पर सुटीज होगी और ट्राइवर भी साथ साल के कम से कम से हो और कोई स्क्यरोटी नहीं कोई उनके साथ यारो या कोई सायोगी कोई अपना काम स्वेम करते थे मैं उच्छा सर आपके साथ स्क्यरोटी नहीं है तो पुले मुझे कोई खत्रा नहीं किसी से स्क्यरोटी क्या सब्वन तो मैं बड़ा और यह भी सीखने वाली बात थी कि कितना साथ की पसंद प्यक्ती जो इतना पड़ा ग्रूप समालता है ऐसे वाला भी है लेकिन पूरी तरह साथ की के साथ चलने वाला और काम अपना बिल्कुल उच्छ कोटी कारके थे माँ यही जो समाने जेस्चर है इतनी उच्छ पद्दती पर बैठा हुआ शक्स इतनी काम्याबी हासल करने वाला शक् तो असीम जी ऐसी चाप छोड़ कर जाता है जैसे आपके जीवन पर छोड़ी या उनको जानने वाले ना जाने कितने करोडों लोगों के जीवन पर उन्होंने छोड़ी होगी शुक्रिया आपका असीम जी हमारे साथ जुड़ने के लिए बताने के लिए रतन टाटा जी के विलीन हो चुके हैं